बिस्मिल्लाइ राख्मान रहीं, अस्सलाम अलेकूं मैं हूँ हानवान साथ शहसादी, गोहर पॉब्लिशर्स में खुशा मदेद, हमारा स्लोगन है Redefining the geography of education through digital resources for conceptual learning. Dear teachers and students, हम गोहर skill up series math nursery class पढ़े हैं और आज हम इसकी shapes के बारे में पढ़ेंगे, colors के बारे में पढ़ेंगे, तो चले आएं चलते हैं अपने सबग की तरह, अच्छा, बिए बताएं, जब आपकी ममा या आपके घर में आपकी पुफो, आपकी खाला, जब केक बनाती हैं, या चावल बना रही हूं, तो वो उसमें क्या करती हैं, मयर करती हैं, चीज़े डालती हैं, one cup of corn flour, one cup of sugar, one cup of oil, इस तरह से मयर करती हैं चीज़े, और हम भी जब दिल निका रहता हैं दूद पीने के लिए, तो ममा का कहती है, हम, जब छोटा सा portion ले लो, एक कप दूद पीलो, जब ममा कहती है, एक glass दूद पीलो, तो हमारा दिल करता है, बस जूट हो जए हमें दूद ने पीना लेकिन, अच्छे बच्छे तो दूद पीते हैं, आपने strong होना है, तो एक glass भर के दूद पिया करो, तो जब हम इन चीज़ों को देखते हैं, तो ममा कहती है, small portion पीलो, त हमें पता चल जाता है कि आज हमने कप में दूद पीना है, तो यहाँ पर भी आज हम measuring tools पढ़ेंगे, येस, जिन चीज़ों से हम चीज़ों को मापते हैं, जैसे a cup holds less water, एक कप में कम पानी आता है, a glass holds more water, और glass में ज्यादा पानी आता है, जब हम कभी कोडिक पीनी हो तो हम हम कहते हैं, glass में पीएंगे, लेकिन दूद, juice हम कहते हैं, cup में पीएंगे, तो थोड़ा होता है न, इसलिए, a cup holds less water, जो cup है, वो कम पानी इसमें आता है, और एक glass में ज्यादा पानी आता है, a glass holds two cup of water, इसमें अगर दो, हम cup पानी के भरेंगे, तो एक glass बन जाएगा, ठीक और यहाँ पर, one, two, three, four, एक glass यहाँ पर है, तो हम अगर इसमें चार glass पानी जो है, वो कठा लेना हो, तो हम क्या इस्तमाल करेंगे, जग, एक जग में चार glass पानी आता है, जो एक लीटर पानी होता है, वो तक्रीबन चार glass होता है, ठीक है, जब हम दो cup पानी के बहते हैं, तो एक glass पानी बनता है, और जब हम चार glass पानी लेते हैं, तो एक जग पानी बनता है, जग holds four glass of water, एक जग में चार glass पानी होता है, और जो हमारी books होती है, वो हमारे हाथ के बराबर होती है, आपके तो हाथ छोटे हैं तो इसलिए आप उसको जब count कर र तो तब आपको लगेगा कि यह तो आपके दोनों आतों में नहीं पूरा आ लेकिन जब भी बढ़ा करेगा तो उसके दोनों यह जो है उसके अकॉडिंग होगा A book is two span long एक किताब जो होती है वो two span long होती है और जो एक decks होता है वो six span लंबा होता है जितना भी जिसी का दिल चाहे उतना बड़ा एक table बना सकता है एक book two span long होती है और एक decks जो है वो six span long होता है तो इस तरह से हम चीजों को मयर कर सकते हैं तो जब हम एक cup पानी पियेंगे वह थोड़ा होगा तो इसमीन हमने एक glass पानी पे लिया जब हमें four glass पानी पीना हो फोर ग्लास हमने पानी किसी का सर्व करना हो तो हम उसके लिए एक जग इस्तमाल करते हैं और एक जग में four glass of voucher होता है और एक जो book है वो two span long होती है और एक dex जो है वो yes six span long होता है यहाँ पर एक carrot दी गई है ठीक है इस carrot के नीचे piece दे गए है हम इसको count करते हैं one two three four five six yes the carrot is six piece long yes अब यहाँ पर एक remote है और नीचे कुछ cells है हम इसको count करते हैं one two three four five yes the tv remote is five cell long अज अपने घर जाके अपना tv का remote लेना है और उसको अपने cell के साथ अपने मयर करना है कि वो कितने cell long है fill in the blank the ink pencil is dash paper clips long अब नीचे paper clips दे गए हैं हम इनको count करेंगे ताकि हमें पता चल सके यह कितने लब़ी है one two three four five six yes the ink pencil six paper clips long yes जो एक pencil होता है वो कितना है six paper clips के तरह जितना long होता है तो इस तरह से आज हमने देखा कि हम किसी चीज की लब़ाई को कैसे मयर कर सकते हैं टीर टीचर्स इस पेज के last पे आप लोगों के instructions दी गई है जिस तरह से हमने किताब में ज्यादा से ज्यादा objects का इस्तमाल करके बच्चों का concept clear करने की कोशिश की है इसी तरह से आप real life objects का भी इस्तमाल कर सकते हैं आपने class में मुझूद बच्चों के scale, pencils, books का इस्तमाल करके, diaries का इस्तमाल करके, heights का इस्तमाल करके आप बच्चों को concept दे सकते हैं क्यूकि बच्चों के span होते हैं तो आप बच्चों को फिक स्पैन की according ही बता सकते हैं कि कितनने कितने आप यह लांच चीजे करना है और उसको बताना है हम किस तरह चीजों को मेरे कर सकते हैं ओके अब हम साइस के बारे में पढ़ेंगे Size of the shapes from smaller to small to big अब मुझे आप बताओ कि हम यहाँ से एगर start करें तो यह small to big है और अगर हम यहाँ से start करें तो big to small है Yes! जैसे हम अगर इन three fingers के बारे में बात करें तो यहाँ पर big और यह small है Yes! और इस तरह से हम big and small के बारे में जान रहे हैं यह है small और यह है big One, two, three, four, five यह इसका size one है, two है, three है, four है और यह five है अब हम balloons of different size को देखेंगे Hmm! यहाँ पर big है और यह small है One, two, three, four, five Yes! अब हम नीचे एक activity करेंगे और इसको rearrange करेंगे Arrange the fish in order from smaller to bigger Write the number from one to five One is for the smallest and five is for biggest अब हम इसको गौर से देखेंगे और बताएंगे के इसका smaller कौन सा है वहाँ पर हम number लिखेंगे यहाँ से? Hmm! Yes! One, okay Two, three, four and five Yes! इस तरह से हमने इनको numbers दे दिये One हमने start किया smaller से और five तक हम गए है bigger तक तो इस तरह से हमने biggest तक जाते हुए हमने fishes के numbers दिये हैं Hmm! One, two, three, four, four, three, two, one Hmm! आज हम backwards counting करेंगे ठीक है? तो हम मिल के इसको पढ़ते हैं 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13 और 12 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, three, two, one Yes! इसे हम क्या करते हैं backward counting यह बहुत मज़े के game है न हम लोग इसको उल्टा पढ़ते हैं पहले हम लोगों ने sequence के साथ पढ़ी 1, 2, 3, 4, 5 अब हम 5, 4, 3, 2, 1 पढ़ेंगे अब हमें यहां पर कहा गया है कि Write the missing numbers of backward counting अब हमने backward counting में जो यहां पर missing numbers हैं उनको लिखना है 20, 20 के बाद या आएगा? Yes! 20 के बाद आएगा? 19, 18, 17, 16, 15 और 14, 10 के बाद आएगा? 9, 8, 7, 4, yes, 2, 1 Yes! इस तरह से हमने backward counting को complete किया है Dear teachers उम्मीद करते हैं आपने इस वीडियो से बहुत किस सीखा होगा मजीद सीक्रियों जाने के लिए हमारे साथ लेगा हमारी वेबसाट को जुरूर विजट की जाएगा जो के है www.gorepublishers.com जहां पर आपको मिलेगी scheme of studies, lesson plan और बहुत सी वर्क्शिप जिनका इस्तमाल करके आप अपने बज़ों की लर्निंग को मुझीद बेहतर बना सकते हैं